नमस्ते दोस्तों, मैं Sonia Goyal Jaipur the pink city channel पर आपका स्वागत करती हूँ। मैं एक ब्यूटिशियन और आयुर्वेद स्कॉलर हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ डार्क अंडर आर्म्स को साफ और सुंदर बनाने के लिए बहुत ही इजी घरेलू beauty tip. Dark underarms remedy के लिए सबसे पहले हम स्क्रब बनाएंगे, जिसके लिए हमें चाहिए बेकिंग सोडा और पानी। एक कटोरी में एक चम्मच सोडा और थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट बना लीजिए। इस पेस्ट को अपने अंडर आर्म्स में सर्कुलर मोशन में लगाकर पाँच मिनट तक स्क्रब कीजिए और फिर ठंडे पानी से धो लीजिए। ऐसा करने से डेड स्किन रिमूव हो जाती है। इसके बाद दूसरे स्टेप में हम बनाएंगे अंडर आर्म्स के लिए स्किन वाइटनिंग पैक, जिसके लिए हमें चाहिए बेसन, हल्दी पाउडर, नींबू का रस, दही और सोडा। एक कटोरी में एक चम्मच बेसन, एक चुटकी हल्दी पाउडर, एक चम्मच नींबू का रस, आधा चम्मच सोडा और एक चम्मच दही डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। अब इस पैक को अपने अंडर आर्म्स में लगाकर सूखने तक छोड़ दीजिए और फिर ठंडे पानी से इस पैक को धोकर टॉवल से पोंछ लीजिए। ऐसा हर एक दिन छोड़कर एक दिन करने से डार्क अंडर आर्म्स का कालापन खत्म हो जाता है और अंडर आर्म्स गोरे और सुंदर दिखने लगते हैं। रूटीन में अंडर आर्म्स काले ही नहीं पड़े, इसके लिए कुछ बातों का ध्यान भी रखना चाहिए, जैसे कि अंडर आर्म्स के बाल रिमूव करने के लिए रेजर का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करें। रेजर सिर्फ ऊपरी सतह के बाल निकालता है, जिसके कारण अंडर आर्म्स में ज़्यादा कालापन दिखने लगता है। बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े पहनने से भी अंडर आर्म्स धीरे-धीरे काले पड़ने लगते हैं, इसलिए कपड़ों की प्रॉपर फिटिंग पर भी ध्यान देना चाहिए। तो दोस्तों, इस तरह आप dark underarms की इस रेमेडी को यूज़ करके और इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखकर अपने dark underarms को गोरा और सुंदर बना सकते हैं। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।